नेक्स्ट हम आगे देखेंगे पोस्टीरियर पिट्यूटरी में। तो लास्ट वीडियो हमने देखा कि पोस्टीरियर पिट्यूटरी से ADH hormones कैसे प्रोड्यूस होता है, कैसे सिक्रीट होता है और कैसे स्टिमुलेट होके वो सिक्रीट हो जाता है, और इस सिक्रीट होने के बाद फाइनली वो अपना जहाँ टारगेट ऑर्गन होते हैं वहाँ पर जाकर वो अपना एक्शन दिखाता है। फाइनली हम उसे बोलेंगे फंक्शन ऑफ ADH. तो आज के जो वीडियो हम लोग देखने वाले हैं फंक्शन ऑफ ADH. तो अपन ने देखा था जैसे वीएन सेंटर एक्टिवेट होता है और आपका आ, जो है ऑस्मो रिसेप्टर एक्टिवेट होता है तो मीडियन प्री ऑप्टिक न्यूक्लियस को एक्टिवेट करता है, सुप्रा ऑप्टिक न्यूक्लियस को एक्टिवेट करता है, और जो फाइनली इम्पल्स प्रोड्यूस करके कहाँ पर नर्व के थ्रू कहाँ पहुँचती हैं, पोस्टीरियर पिट्यूटरी की नर्व एंडिंग मतलब पोस्टीरियर पिट्यूटरी तक पहुँचती हैं और वहाँ पर वो ADH को रिलीज़ करती हैं। जैसे ADH रिलीज़ होता है तो ये ब्लड से होता हुआ इसके दो टारगेट ऑर्गन होते हैं। तो सबसे पहला जो फंक्शन है इसका, सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो फंक्शन है ये होता है किस चीज़ के लिए, वाटर रिटेंशन के लिए या वाटर रीएब्जॉर्प्शन के लिए, ठीक है। तो जो पहला जो फंक्शन है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट होता है वो किडनी में होता है, ठीक है। किडनी में कैसे होता है, तो ये आप मान लीजिए आपकी ये किडनी है, ठीक। जो इसका पहला फंक्शन है वाटर रिटेंशन या वाटर रीएब्जॉर्प्शन करना, ठीक है। ये होता है कहाँ से, किडनी से। यही फंक्शन है इसका, water retention, water absorption from kidney, ठीक है। और किडनी के भी कहाँ पर, नेफ्रॉन के आपका लास्ट पार्ट जो होता है कलेक्टिंग डक्ट, कलेक्टिंग डक्ट जो होता है वहाँ से ये करता है रीएब्जॉर्ब, ठीक है। तो ये आपकी किडनी हो गई और इस किडनी में ये मान लेते हैं आपका एक नेफ्रॉन है, ये आपका एक नेफ्रॉन दिख रहा है ये, ठीक, ये नेफ्रॉन है, ठीक है। तो ये आपका है ग्लोमेरुलाई के कैपिलरी की बात करेंगे, ठीक है, ग्लोमेरुलस की बात करेंगे, बोमेन्स कैप्सूल की बात करेंगे, पीसीटी हो गया, ये आपका लूप ऑफ हेनले हो गया, डिसेंडिंग लूप ऑफ हेनले हो गया, असेंडिंग लूप ऑफ हेनले हो गया, डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल हो गया, और ये आपका हो गया कलेक्टिंग डक्ट, ठीक है। इस कलेक्टिंग डक्ट तो जैसे ही आपका ADH एंटी डायूरेटिक hormones, मतलब एंटी डायूरेटिक मतलब पेशाब को कम बनना या पेशाब में पानी को जाने से रोकना, एंटी डायूरेटिक, डायूरेटिक मतलब होता है पेशाब के द्वारा पानी बाहर निकालना या पेशाब के द्वारा जो पानी बाहर निकला उसको हम डायूरेटिक बोलेंगे। लेकिन हम यहाँ बोल रहे हैं एंटी मतलब पेशाब के द्वारा पानी को बाहर निकालने से रोकने वाला।
पेशाब के द्वारा पानी को बाहर निकालने से रोकने वाला hormones होता है ADH. तो ये जो ADH है, एंटी डाययूरेटिक हार्मोन जो है, ये आता है आपके ब्लड से होता हुआ फाइनली कहाँ पहुँचता है, आपके कलेक्टिंग डक्ट पर। और कलेक्टिंग डक्ट में ये जो यहाँ की जो कैपिलरीज होती, सॉरी कलेक्टिंग डक्ट की जो सेल होती है, जैसे हम बोलेंगे एपिथेलियल सेल्स, और यहाँ पर स्पेसिफिक रिसेप्टर होते हैं we to, specific receptors होते हैं we to for ADH. किसके लिए होते हैं? ADH. तो जो ADH है वो ब्लड से होता हुआ कहाँ पहुँचता है? आपके नेफ्रॉन, किडनी के एवरी नेफ्रॉन के कलेक्टिंग डक्ट पर, किडनी के एवरी नेफ्रॉन के कलेक्टिंग डक्ट पर पहुँचता है। और यहाँ कलेक्टिंग डक्ट में जाने के बाद यहाँ पर कलेक्टिंग डक्ट की जो एपिथेलियल सेल्स होती हैं, उस एपिथेलियल सेल्स में स्पेसिफिक रिसेप्टर्स होते हैं, इसका नाम होता है we to receptors कहते हैं हम उसे। और जो we to receptors होते हैं वो एग्जैक्टली क्या करते हैं, वो रिस्पॉन्सिबल होते हैं किसके लिए, ADH को बाइंड करने के लिए। ADH क्या होता है, इस we to receptor से बाइंड होता है और फाइनली रिस्पॉन्सिबल होता है यहाँ पर रीएब्जॉर्प्शन ऑफ वाटर। तो यदि यहाँ से जितना लास्ट पार्ट होता है नेफ्रॉन का, क्योंकि यहीं से बाहर यदि पानी आ गया तो वो यूरिन में कन्वर्ट हो जाएगा, लेकिन इस यूरिन को कम करने के लिए या उस यूरिन में पानी को कम करने के लिए यहाँ से रीएब्जॉर्प्शन कर लेता है कौन, आपका ADH. तो ADH जो है वो नेफ्रॉन के कलेक्टिंग डक्ट पे काम करता है और वहाँ से वाटर रिटेंशन, वाटर रीएब्जॉर्प्शन को बढ़ाता है। एक्चुअली मैं आपको बताया था मैंने कि जब भी बॉडी के अंदर हाइपोवॉल्यूमिया होता है, जब भी बॉडी के अंदर हाइपोवॉल्यूमिया होता है तो नॉर्मल कंडीशन में ADH तो काम करता है, लेकिन जब बॉडी के अंदर वॉल्यूम कैसा होता है, बहुत कम होता है, ब्लड का वॉल्यूम कम हो गया, ब्लड में पानी कम हो गया, तो ऑटोमेटिकली जब ब्लड का वॉल्यूम कम होगा और पानी कम होगा तो ऑटोमेटिकली क्या होगा, आपके ब्लड में बीपी कम हो जाएगा, ब्लड का बीपी कम हो जाएगा, ठीक है, या हमारी बॉडी का बीपी कम हो जाएगा, ठीक। तो वॉल्यूम कम हो गया है, हमारी बॉडी को तो नॉर्मल वॉल्यूम चाहिए होता है, हमेशा नॉर्मल वॉल्यूम मेंटेन करना है, पाँच लीटर ब्लड का वॉल्यूम पाँच लीटर हमेशा होना चाहिए, इससे कम होगा तो बॉडी की जो फंक्शन डिस्टर्ब हो जाएगी। लेकिन हमारी बॉडी क्या होता है, अचानक से यदि आपका वॉल्यूम कम हो जाएगा तो हमारी बॉडी क्या करती है, उस वॉल्यूम कम से बचाने के लिए, मतलब वॉल्यूम कम हो गया तो वॉल्यूम को नॉर्मल करने के लिए तुरंत क्या करेगी, मैंने आपको कल बताया था, ADH सिक्रेट करवाएगी। और ये जो ADH होगा उस वॉल्यूम को मेंटेन करने के लिए पानी को अधिक मात्रा में क्या करेगा, बॉडी में रीएब्जॉर्ब करवाएगा। और लास्ट जो है एग्जैक्टली वो कहाँ से करवाता है, आपका कलेक्टिंग डक्ट ऑफ नेफ्रॉन से मैक्सिमम वाटर को रीएब्जॉर्ब करवाता है, मतलब सोडियम को एक्चुअली रीएब्जॉर्ब करता है तो वाटर रीएब्जॉर्ब हो जाता है और मैक्सिमम लेवल ऑफ वाटर को रीएब्जॉर्ब करता है और ब्लड के वॉल्यूम को मेंटेन कर लेता है। ठीक, तो ADH ने क्या किया, पहले आपके वॉल्यूम को मेंटेन कर लिया, हाइपोवॉल्यूमिया को नॉर्मोवॉल्यूमिया में ले आया क्योंकि यहाँ से हमने वाटर को रीएब्जॉर्ब कर लिया। तो इस तरीके से पहला फंक्शन है। तो एग्जाम में आप लिख सकते हो फर्स्ट फंक्शन क्या है, इसका जो एक्शन होता है किडनी पे होता है। पहला वाटर रिटेंशन करता है, वाटर रीएब्जॉर्प्शन करता है। कहाँ करता है? आपकी किडनी के नेफ्रॉन के कलेक्टिंग डक्ट पे एपिथेलियल सेल्स की we to receptor से बाइंड होकर वहाँ से मैक्सिमम वाटर को रीएब्जॉर्ब करवाता है। ठीक, और इन वॉल्यूम को मेंटेन करता है एंड बीपी को भी मेंटेन कर लेता है। ठीक, क्योंकि नॉर्मल वॉल्यूम होगा तो नॉर्मल बीपी होगा, ठीक है, चाहे वो सिस्टोलिक हो चाहे वो डायस्टोलिक हो। ठीक, सेकंड जो ADH है इसका एक और नाम बताया था मैंने आपको, वासोप्रेसिन बताया था। और वासोप्रेसिन का काम होता है एग्जैक्टली वो क्या होता है, ब्लड वेसल्स की स्मूथ मसल, जो हमारी ब्लड वेसल्स होती हैं, ये आपकी ब्लड वेसल्स होती है, एंडोथेलियल सेल्स अंदर होती हैं, और इसकी जो वॉल होती है, ये जो ब्लड वेसल्स वॉल यहाँ पर स्मूथ मसल्स होती हैं। इस स्मूथ मसल्स में या स्मूथ मसल्स की जो सेल हैं वहाँ पर वी वन रिसेप्टर्स होते हैं जो ADH इससे आके बाइंड होता है। इंपॉर्टेंट गवर्नमेंट जॉब का क्वेश्चन है, ADH का वी वन रिसेप्टर कहाँ होता है? Smooth muscles of blood vessels wall, smooth muscles of blood vessels wall में वी वन रिसेप्टर होता है। एंड आपका जो we to receptor होता है वो कलेक्टिंग डक्ट में होता है, epithelial cell of collecting duct में होता है। तो ADH के लिए दो रिसेप्टर होते हैं, V one V two. V two कहाँ पर है? आपके किडनी में, नेफ्रॉन में, कलेक्टिंग डक्ट में, एपिथेलियल सेल में। और जो वी वन है वो smooth muscles of smooth muscles of wall of आपकी ब्लड वेसल्स में होता है। और ये जैसे इससे आके जुड़ता है और जुड़ने के बाद रिस्पॉन्सिबल होता है वासो कंस्ट्रिक्शन के लिए। और जैसे ही वासो कंस्ट्रिक्शन करता है, ये वासो कंस्ट्रिक्शन करेगा और वासो कंस्ट्रिक्शन करके क्या करता है ये, ये आपका हार्ट है। अब आपकी बॉडी के अंदर वॉल्यूम कम हो गया, अब वॉल्यूम कम हो गया तो ऑटोमेटिकली क्या होगा, inferior superior vena cava, inferior vena cava जो ब्लड है ऑटोमेटिकली यहाँ कम लेके आएंगी, ठीक है। और कम लेके आएंगे तो ऑटोमेटिकली यहाँ का जो कार्डियक आउटपुट है आपका लेफ्ट वेंट्रिकल से वो भी कम हो जाएगा, कार्डियक आउटपुट कम हो जाएगा, ठीक है। कार्डियक आउटपुट कम हो जाएगा तो इससे क्या हो जाएगा, आपका ब्लड प्रेशर भी कम हो जाएगा, खासकर यहाँ सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर कम हो जाएगा, ठीक है, और आपका डायस्टोलिक प्रेशर भी कम हो जाएगा, ठीक है। एग्जैक्टली ये जो डायस्ट यहाँ पर जो है ये आपका स्मूथ मसल्स में जो वी वन रिसेप्टर है जो ADH से बाइंड होकर यहाँ पर जो ADH कर रहा है, वासो कंस्ट्रक्शन जो कर रहा है, वो एग्जैक्टली ब्लड प्रेशर को मेंटेन कर रहा है। किसको मेंटेन कर रहा है एग्जैक्टली? वो ब्लड प्रेशर को मेंटेन कर रहा है। इसको कैसे मैनेज कर रहा है? वासो कॉन्स्ट्रिक्शन करके। और वासो कॉन्स्ट्रिक्शन करता है तो जैसे ही ब्लड वेसल्स को कॉन्ट्रैक्ट करेगा, यदि हम वेन की बात करें, वेन को कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो ऑटोमेटिकली जब ये कॉन्ट्रैक्ट होंगी तो जो ब्लड का जो रिटर्न है आपके राइट हार्ट में बढ़ जाएगा।
और जैसे ही ये यहाँ पर ब्लड का वॉल्यूम बढ़ेगा तो आपके लेफ्ट वेंट्रिकल जहाँ से ब्लड बाहर पंप होना है वहीं वॉल्यूम बढ़ जाएगा, ठीक है। तो जैसे वॉल्यूम बढ़ेगा तो ऑटोमेटिकली यहाँ पर कार्डियक आउटपुट भी बढ़ जाएगा। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, आपका जो कार्डियक आउटपुट होता है ब्लड, जैसे हमारा लेफ्ट वेंट्रिकल ब्लड को पंप करता है वो कार्डियक आउटपुट होता है, वही एग्जैक्टली सिस्टोलिक प्रेशर होता है। तो ऑटोमेटिकली सिस्टोलिक प्रेशर बढ़ेगा और आगे जाकर जो ब्लड वेसल्स कॉन्ट्रैक्ट हो रही हैं उसमें जो ब्लड सर्कुलेट हो रहा है वो भी क्या होगा, आपका डायस्टोलिक प्रेशर को बढ़ा देगा। तो कुल मिला के ये बोलूँगा मैं कि जो ADH है जब हमारी ब्लड के स्मूथ मसल्स में जाता है और वहाँ जाके वी वन रिसेप्टर से बाइंड होता है, वासोकंस्ट्रिक्शन करवाता है और फाइनली कर, ये करवा कर वो ब्लड के प्रेशर को, बीपी को मेंटेन करता है। तो ADH ने क्या कर लिया, ब्लड के वॉल्यूम को मेंटेन कर लिया किडनी के द्वारा, और ADH ने क्या कर लिया, ब्लड प्रेशर, ब्लड वेसल्स के द्वारा ब्लड के प्रेशर को मेंटेन कर लिया, सिस्टोलिक एंड डायस्टोलिक दोनों प्रेशर को मेंटेन कर लिया। तो इस प्रकार से यदि हमारा वॉल्यूम मेंटेन हो गया, प्रेशर मेंटेन हो गया, हमारी बॉडी कैसे करेगी, नॉर्मल फंक्शनिंग करने लगेगी। तो जब भी बॉडी के अंदर का प्रेशर कम होता है, जब भी बॉडी के अंदर ब्लड का वॉल्यूम कम होता है, तो उसको मैनेज करने के लिए हमारी जो पोस्टीरियर पिट्यूटरी है वो ADH को रिलीज करवाती है और ब्लड प्रेशर को सिस्टोलिक और डायस्टोलिक जो है उसको एंड जो ब्लड के वॉल्यूम है वो दोनों को मैनेज करवा देती है। इस प्रकार से ADH ये दो इंपॉर्टेंट काम करता है, यही सबसे इंपॉर्टेंट काम होते हैं, ठीक। तो ये है आपका फंक्शन ऑफ ADH जो आपको एग्जाम में शॉर्ट नोट्स में आ सकता है, जो आपको लिखना पड़ेगा। दो ही है, ब्लड प्रेशर मैनेज करना एंड वाटर रिटेंशन, और कैसे करना है वो मैंने आपको बता दिया।